Bharti Bharti को तो जानते ही होंगे आप। अरे हाँ हाँ, वही भारती जिन्हें laughter queen कहा जाता है, क्योंकि ये नाम घर घर में मशहूर है। आपको तो पता ही होगा कि ये टेलीविजन इंडस्ट्री का जाना माना वो चेहरा है जिसने अपनी कॉमेडी के दम पर सलमान खान से लेकर शाहरुख खान और साथ ही कई बड़े सितारों को भी हंसने के लिए मजबूर कर दिया है। The kapil sharma show में जो आया उसने भारती ने कभी लल्ली बनकर तो कभी बुआ बनकर और कभी तो बच्चा यादव की पत्नी बनकर खूब हंसाया। Bharti Singh को आज किसी पहचान की जरूरत नहीं, उनका सिर्फ नाम मात्र लेने से ही हर किसी के चेहरे पर खुद मुस्कान आ जाती है। आज के किसी शो की मेजबानी करनी हो या फिर किसी शो में कॉमेडी करनी हो, भारती लाखों की फीस लेती हैं। सुनने में तो थोड़ा अच्छा लगता होगा, लेकिन क्या आपको पता है कि इतने स्ट्रगल्स के पीछे की मेहनत क्या थी? आइए आपको बताते हैं। दरअसल भारती के जिंदगी में एक समय ऐसा भी था जब उनके घर में दो वक्त की रोटी भी मुश्किल से मिल पाती थी। बहुत ही कम उम्र में उन्होंने अपने पिता को खो दिया था, जिसके बाद सभी बच्चों की जिम्मेदारी उनकी मां पर आ गई थी। बचपन में मुश्किल हालातों को देखकर कई बार भारती को अपनी खुशियां दबानी पड़ती थी, लेकिन कहते हैं ना कि वक्त हमेशा एक जैसा नहीं रहता। उसके बाद भारती ने मुंबई आकर खुद अपनी किस्मत बदल ली। कभी दो वक्त की रोटी के लिए तरसने वाली कॉमेडियन Bharti Singh आज आलीशान घर में रहती है। बता दें कि पूरा बचपन संघर्ष में निकालने वाली Bharti Singh आज एक लग्जरी जिंदगी जीती है। आज Bharti Singh को हर घर कोई ना कोई जानता ही है। डांस की बात हो, होस्टिंग हो या फिर खतरा झेलना हो, भारती हर चीज में आगे रहती हैं। इतना ही नहीं, Bharti Singh एक अच्छी कॉमेडियन होने के साथ साथ बहुत अच्छी डांसर भी हैं। उन्होंने अपने पति हर्ष लिम्बाचिया के साथ डांस रियलिटी शो नच बलिए में हिस्सा लिया था। इसके अलावा वो रोहित शेट्टी के शो खतरों के खिलाड़ी में भी नजर आ चुकी हैं। बता दें कि भारती एक शो में एपिसोड के लिए पच्चीस से तीस लाख रुपए लेती हैं, वहीं एक लाइव इवेंट के लिए पंद्रह लाख रुपए लेती हैं। इसके अलावा भारती की सालाना कमाई करीब आठ करोड़ रुपए है।
आपको बता दें कि भारती का एक समय ऐसा भी था जब लोग उनके मोटापे को लेकर बहुत ही मजाक उड़ाया करते थे, लेकिन भारती ने अपनी प्रतिभा सिर्फ कॉमेडी में ही नहीं दिखाई, बल्कि उन्होंने ये साबित भी किया कि प्रतिभा की तुलना शरीर के मोटे या पतले होने से नहीं की जा सकती। बता दें कि एक अच्छी कॉमेडियन होने के साथ साथ भारती एक शूटर भी रह चुकी हैं। Bharti Singh टीवी की लाफ्टर क्वीन कही जाती हैं। वो ऑफ स्क्रीन हो या फिर ऑन स्क्रीन, लोगों को हंसाने गुदगुदाने का कोई मौका नहीं छोड़ती। इस खबर के साथ मैं हूं आपके साथ चेल्सी सिंह। तो दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो फौरन चैनल पे जाइए, पेज को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और देखते रहिए Sadhna Plus News. धन्यवाद।